एक स्त्री का एक ही बेटा था वह मर गया तो वह रोते बिलगते भगवन बुद्ध के पास पहुँची और उनके पैरों में गिर कर बोली भगवन आप किसी तरह मेरे बच्चे को जीवित कर दीजिए भगवन बुद्ध ने उसके प्रती सहनु भुती जताते हुए कहा तुम शोक ना करो भगवन बुद्ध ने उस महिला को सत्य बताने के लिए सांत्वना देते हुए कहा मैं तुम्हारे बेटे को जीवित कर दूँगा लेकिन एक शर्थ है कि तुम किसी ऐसे घर से भिक्षा के रूप में कुछ मांग कर ले आओ जहां किसी भी व्यक्ती की कभी भी मृत्यू नहीं हुई हुए उस स्त्री को कुछ तसल्ली हुई और दोड़कर गाओं में पहुँची अब वह एक ऐसा घर धूणने लगी जहां किसी भी व्यक्ती की मृत्यू नहीं हुई हुँ बहुत ढूंडा लेकिन ऐसा कोई घर उसे नहीं मिला वह निराश होकर भगवन बुद्ध के पास आई और सारी स्थितियों से अवगत कराया तब भगवन बुद्ध बोले यहां संसार का चक्र है यहां जो आता है उसे एक दिन अवश्य ही जाना पड़ता है तुम्हें इस दुख को धैर्य से सेहन करना होगा तब महिला को बुद्ध के वचन समझ आए और उस महिला ने भगवन बुद्ध से सन्यास लिया और मोक्ष की रहा पर चलने लगी